कैसे हैं दोस्तों, आज हम स्टार्ट करेंगे chapter number 3 the Atomic Structure के MCQs। अगर आपने द Atomic Structure की वीडियोस को नहीं देखा है तो ऊपर बटन पे जाकर पहले वीडियो देख लीजिए, और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले, पहले चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। आइए चैप्टर नंबर 3 के MCQs को डिस्कस करते हैं। First MCQ, passage of electricity through solutions by Faraday indicates the existence of. जब फैराडे ने इलेक्ट्रिसिटी को पास किया था सॉल्यूशंस के अंदर से, गैसेस के अंदर से, तो उसने किस चीज़ की एग्जिस्टेंस के बारे में आइडिया दिया था? तो इसका आंसर है इलेक्ट्रॉन। फैराडे ने कुछ लॉज पेश किए थे, ये आपके जहन में होगा, जिसको कहा जाता है Faraday's first law of electrolysis, Faraday's first law of electrolysis, और उसके बाद सेकेंड लॉ ऑफ इलेक्ट्रोलिसिस, और फिर इसने इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन के ऊपर भी बहुत काम किया था। लेकिन इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन और इलेक्ट्रोलिसिस के ऊपर काम करने के बावजूद भी फैराडे ने इलेक्ट्रॉन को डिस्कवर नहीं किया, यानी कि वो बुनियादी चीज़ जिसकी वजह से इलेक्ट्रिसिटी फ्लो करती है वो फैराडे डिस्कवर नहीं कर पाया। उसको डिस्कवर करने वाले शख्स का नाम था जे जे थॉम्सन। तो हमारे फर्स्ट एमसीक्यू का आंसर है इलेक्ट्रॉन के फैराडे ने क्लू दिया था। सेकंड एमसीक्यू में पूछा जा रहा है क्रुक्स ट्यूब या discharge tube experiment were performed at low pressure to discover the presence of. देखिए, डिस्चार्ज ट्यूब एक्सपेरिमेंट या क्रुक्स ट्यूब एक्सपेरिमेंट जिसको कहा जाता है, ये दो साइंटिस्ट ने अलग-अलग टाइम पर किया था। जैसे फर्स्ट साइं-, फर्स्ट साइंटिस्ट जो थे वो थे जे जे थॉम्सन, जिन्होंने इलेक्ट्रॉन को डिस्कवर किया, और इलेक्ट्रॉन को डिस्कवर करने वाले में सिर्फ जे जे थॉम्सन शामिल नहीं है, बल्कि विलियम क्रुक्स, साथ में गोल्डस्टीन और स्टोनी भी शामिल हैं। तो यहाँ पर हम कह सकते हैं कि, अ, जे जे थॉम्सन ने इलेक्ट्रॉन को डिस्कवर किया और साथ में गोल्डस्टीन ने बाद में प्रोटॉन को डिस्कवर किया। तो डिस्चार्ज, डिस्चार्ज ट्यूब एक्सपेरिमेंट में दोनों चीज़ें डिस्कवर की गई थी, इलेक्ट्रॉन भी और प्रोटॉन भी। तो हमारा answer option D, both electron and proton in an atom, ये एक सही आंसर है। पी ऑर्बिटल की शेप क्या होती है? देखिए, पी ऑर्बिटल की शेप होती है डम्बल, एस ऑर्बिटल की शेप होती है स्फेरिकल, और अगर डी ऑर्बिटल की शेप की बात की जाए तो डी ऑर्बिटल की शेप होती है डबल डम्बल। फोर्थ पे पूछ रहे हैं smallest fundamental particle of an atom with unit negative charge is called. ऐसा स्मॉलेस्ट फंडामेंटल पार्टिकल जिसके ऊपर यूनिट नेगेटिव चार्ज होता है वो पार्टिकल क्या कहलाता है? तो वो पार्टिकल कहलाता है इलेक्ट्रॉन, क्योंकि प्रोटॉन पर पॉजिटिव चार्ज होता है और न्यूट्रॉन पे कोई चार्ज नहीं होता।
आगे बढ़ते हैं, फिफ्थ पे पूछा जा रहा है the passage of electric current through gases was performed by, कि इलेक्ट्रिक करंट को गैसेस में से जो परफॉर्म करवाया गया था, पास करवाया गया था, गैसेस में से इलेक्ट्रिसिटी को पास करवाने वाला प्रोसेस कौन कौन से साइंटिस्ट ने किया था? जे जे थॉम्सन ने। जे जे थॉम्सन के असिस्टेंट थे गोल्डस्टीन। क्रुक्स ट्यूब एक्सपेरिमेंट में जिन्होंने क्रुक्स ट्यूब बनाने में हेल्प की थी वो थे विलियम क्रुक्स, और स्टोनी जिन्होंने इलेक्ट्रॉन को बाद में इलेक्ट्रॉन का नाम दिया, यानी कैथोड रेस को इलेक्ट्रॉन का नाम दिया। तो ये सारे साइंटिस्ट शामिल थे। Passage of electric current through gases was performed by sir William Crookes, Goldstein, J J Thomson और ऑप्शन डी जो है सही answer all the above scientist, ये सब शामिल थे। न्यूट्रॉन को किसने डिस्कवर किया था? सिक्स एमसीक्यू में पूछा जा रहा है। न्यूट्रॉन को डिस्कवर करने, करने वाले शख्स का नाम था जेम्स चैडविक। ये हम डिस्कवर कर, हम ये डिस्कस कर चुके हैं लास्ट वीडियो में कि जेम्स चैडविक एक्सीडेंटल डिस्कवरी के बाद न्यूट्रॉन को डिस्कवर कर बैठे थे और उनको खुद भी नहीं यकीन था कि वो ए-, एक ऐसा पार्टिकल डिस्कवर कर लेंगे और जिसके बारे में उन्होंने कभी सोचा भी नहीं होगा। वो अल्फा पार्टिकल्स की पेनि-, पेनिट्रेशन पावर को डिस्कवर करने के लिए निकले थे। उनकी पेनिट्रेशन पावर को मालूम करने के दौरान उन्होंने न्यूट्रॉन को डिस्कवर कर लिया। सेवन पर चलते हैं। Rutherford experiment of scattering of alpha particles showed that. आपने नाइन्थ क्लास में फिर फर्स्ट ईयर में रदरफोर्ड के एक्सपेरिमेंट के बारे में ज़रूर पढ़ा होगा, जिसमें उसने अल्फा पार्टिकल्स थ्रो करी थी एटम के ऊपर से, और एटम में से सारी अल्फा पार्टिकल्स या सारी अल्फा रेस अनडिफ्लेक्टेड पास हो गई थी, जिससे हमें ये पता लगा था कि एटम का मोस्ट ऑफ द पोर्शन खाली होता है और एटम के न्यूक्लियस में सारा मास प्रेजेंट होता है और उसके न्यूक्लियस में पॉजिटिव चार्ज होता है क्योंकि न्यूक्लियस में प्रोटॉन और न्यूट्रॉन्स होते हैं, साथ में उसके शेल में इलेक्ट्रॉन्स रिवॉल्व कर रहे होते हैं। तो आइए ज़रा ऑप्शन को देखते हैं। First option, no portion of the atom is empty, जो कि एक रॉन्ग आंसर है क्योंकि एटम का बहुत सारा पोर्शन खाली होता है। The size of nucleus is very big, हालांकि ये बात भी गलत है क्योंकि न्यूक्लियस का साइज बहुत छोटा सा होता है, तो ये रॉन्ग ऑप्शन हो गया। सी पे चलते हैं, total mass of atom is present outside the nucleus, ये बात भी गलत है क्योंकि न्यूक्लियस बहुत छोटा है लेकिन सारा मास न्यूक्लियस में है। ऑप्शन डी हमारा सही आंसर है क्योंकि ऑप्शन डी में कहा जा रहा है कि positive charge, positive charge is concentrated in the nucleus, कि पॉजिटिव चार्ज न्यूक्लियस में मौजूद होता है। आगे बढ़ते हैं। Natural radioactivity was, natural radioactivity is confined in, natural radioactivity किस चीज़ में पाई जाती है, आप इसको ऐसे समझ सकते हैं। तो नेचुरल रेडियो एक्टिविटी होती है रेडियो एक्टिव एलिमेंट्स में या हैवियर एलिमेंट्स में, जबकि जो लाइटर एलिमेंट्स होते हैं, लाइटर एलिमेंट्स से मुराद वो एलिमेंट्स हैं जिनका एटॉमिक नंबर 82 से कम हो। अगर 82 से कम होगा एटॉमिक नंबर तो लाइटर एलिमेंट्स होंगे, इनके अंदर खुद से रेडियो एक्टिविटी नहीं होगी, बल्कि इसके ऊपर अल्फा रेस की बम्बार्डमेंट की जाएगी। अल्फा रेस की बम्बार्डमेंट की वजह से जो रेडियो एक्टिविटी होती है उसको कहा जाता है आर्टिफिशियल रेडियो एक्टिविटी। अगर किसी एलिमेंट का मास, किसी एलिमेंट का एटॉमिक नंबर किसी एलिमेंट का एटॉमिक नंबर ग्रेटर देन हो 82 से, तो उसमें खुद ब खुद रेडियो एक्टिविटी कहा होती है, जिसको कहा जाता है नेचुरल रेडियो एक्टिविटी, और इन एलिमेंट्स को कहा जाता है हैवियर एलिमेंट्स। तो हमारा सही ऑप्शन हो जाएगा heavier elements, option B. Radio activity को सबसे पहले किसने ऑब्जर्व किया था? एमसीक्यू नंबर 9 में पूछा जा रहा है। तो एमसीक्यू नंबर 9 का आंसर है option C, Henri Becquerel. Radio activity, radio activity को सबसे पहले डिस्कवर किया था हेनरी बेक्यूरेल ने। लेकिन साथ में एक बात हमारे जहन में रहनी चाहिए कि रेडियो एक्टिव रेस को किसने डिस्कवर किया था? रेडियो एक्टिव रेस को डिस्कवर करने वाले शख्स का नाम है रदरफोर्ड। रदरफोर्ड ने अल्फा, बीटा और गैमा रेस को अलग किया था, तो इसने रेडियो, रेडियो एक्टिव रेस को डिस्कवर किया था, जबकि हेनरी बेक्यूरेल ने रेडियो एक्टिविटी को डिस्कवर किया था। आगे बढ़ते हैं, 10 पे पूछा जा रहा है radioactive rays consisting of stream, consisting of stream of double positively charged particles are known as. ऐसी रेडियो एक्टिव रेस जिनके ऊपर डबल पॉजिटिव चार्ज होता है, ऐसी रेस को क्या कहा जाता है? तो ऐसी रेस को कहा जाता है अल्फा रेस। अल्फा रेस का सिंबल होता है अल्फा, नीचे प्लस टू और ऊपर फोर, यानी इसके ऊपर चार्ज जो है वो है प्लस टू का और इसका मास है 4। अल्फा रेस सिमिलर होती हैं हीलियम न्यूक्लियाई के। अगर बीटा रेस की बात करेंगे तो बीटा रेस के ऊपर चार्ज होता है माइनस वन और बीटा रेस के ऊपर चार्ज होता है माइनस वन और इसका मास होता है 0। अगर बात की जाए गैमा रेस की तो गैमा रेस पे कोई चार्ज नहीं होता, ना ही कोई इस पे मास होता है। अभी उन्होंने पूछा था stream of double positive charge का, तो इसका आंसर हो जाएगा अल्फा रेस। किसी और का पूछें तो वो भी आप कर सकते हैं। 11 पर आ जाते हैं, radioactive rays which are non material in nature. वो रेडियो एक्टिव रेस जो कि एनर्जी रखती हैं, मटीरियल फॉर्म में नहीं होती, यानी उनका कोई वजन नहीं होता, तो वो रेडियो एक्टिव रेस कौन सी हैं? उन रेडियो एक्टिव रेस को कहा जाता है गैमा रेस। 12 पे आते हैं, the rays which are intense ionizer of the gas. वो रेस जो कि गैस को जल्दी से आयोनाइज कर देती हैं या जिनकी आयोनाइजेशन पावर बहुत ज़्यादा होती है, उन रेस को क्या कहा जाता है? उन रेस को कहा जाता है अल्फा रेस। देखें एक बात समझ लीजिए जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है, अल्फा रेस की पेनिट्रेशन पावर बहुत कम होती है। अल्फा रेस की पेनिट्रेशन पावर काफ़ी कम होती है, इसलिए कम होती है क्योंकि ये जल्दी आयोनाइज कर जाती हैं, जल्दी से आयोनाइज कर देती हैं तो ज़्यादा एटम के अंदर पेनिट्रेट नहीं कर पाती, तो इसलिए हम कह सकते हैं इनकी आयोनाइजेशन पावर, इनकी आयोनाइजेशन पावर सबसे ज़्यादा है। अगर गैमा रेस की बात करेंगे तो गैमा रेस की आयोनाइजेशन पावर ऑलमोस्ट ना होने के बराबर होती है, जबकि गैमा रेस की पेनिट्रेशन पावर सबसे ज़्यादा होती है। गैमा रेस बड़ी आसानी से पेनिट्रेट कर जाती हैं विदाउट आयोनाइजिंग। यहाँ पर हमारा सही आंसर हो जाएगा the rays which are intense ionizer of the gas, तो हमारा सही ऑप्शन हो जाएगा अल्फा रेस।
ऑप्शन ए। अब चलते हैं एमसीक्यू नंबर 13 पे। When cathode rays were passed through an electric field, जब कैथोड रेज को इलेक्ट्रिक फील्ड में से पास किया गया था तो हमें पूछ रहे हैं कि इसके बाद क्या हुआ था। दे पास्ड स्ट्रेट अवे, कि कैथोड रेज सीधी सीधी चली गई। They were deflected to the negatively charge particle, negatively charge plate, वो नेगेटिव चार्ज प्लेट की तरफ गई, या they were deflected to the positively charge plate, या वो पॉजिटिव चार्ज प्लेट की तरफ गई। तो आपको याद होगा कैथोड रेज एक्सपेरिमेंट जो कि जे जे थॉम्सन ने किया था, उसमें कुछ ऐसा था कि कैथोड से रेज निकली थी और एनोड की तरफ गई थी। अब एनोड एक पॉजिटिव चार्ज प्लेट है जिसको हम कह सकते हैं कि कैथोड रेज से जो नेगेटिव चार्ज पार्टिकल्स निकले थे वो एक पॉजिटिव प्लेट पे गए। तो हमारा सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन सी कि कैथोड रेज डिफ्लेक्ट हो गई पॉजिटिव चार्ज प्लेट पे, एनोड रेज डिफ्लेक्ट हुई थी नेगेटिव चार्ज प्लेट पे। अब बढ़ते हैं एमसीक्यू नंबर 14 पे। X-rays were discovered by, X-rays को किसने डिस्कवर किया था? तो एक्सरेज को डिस्कवर करने वाले शख्स का नाम था विलियम रोएंटजन। ये सारी बातें आपको चैप्टर 3 की लेक्चर नंबर वीडियो, जो लेक्चर वीडियो थी उसके अंदर आपको मिल जाएंगी, आप वहां पे जाके चेकआउट कर सकते हैं। एमसीक्यू नंबर 15 पर आते हैं। An orbital can accommodate a maximum number of, एक ऑर्बिटल में मैक्सिमम कितने इलेक्ट्रॉन आ सकते हैं? तो एक ऑर्बिटल में मैक्सिमम 2 इलेक्ट्रॉन आ सकते हैं। ऑर्बिटल खाली भी हो सकता है, ऑर्बिटल में एक इलेक्ट्रॉन भी हो सकता है और ऑर्बिटल में 2 इलेक्ट्रॉन भी हो सकते हैं, लेकिन 2 से ज़्यादा इलेक्ट्रॉन ऑर्बिटल में नहीं हो सकते हैं। तो इसलिए एमसीक्यू नंबर 15 का आंसर हो जाएगा हमारे पास 2 इलेक्ट्रॉन्स। एमसीक्यू नंबर 16 का आंसर आप खुद बता सकते हैं कि an, an orbital can never occupy, एक ऑर्बिटल में कितने इलेक्ट्रॉन नहीं हो सकते हैं? तो एक इलेक्ट्रॉन में, एक ऑर्बिटल में 3 इलेक्ट्रॉन नहीं हो सकते हैं, ये हमारा सही ऑप्शन है क्योंकि वो खाली भी हो सकता है और एक या 2 इलेक्ट्रॉन हो सकते हैं। 17 पर आते हैं, number of orbitals in L shell of an atom. देखिए सबसे पहले आप ये समझ लीजिए कि के शेल, एल शेल, फिर एम शेल, ये कौन से शेल्स हैं? न्यूक्लियस की सराउंडिंग में, न्यूक्लियस की सराउंडिंग में फर्स्ट शेल जो होता है उसको कहा जाता है के शेल, फिर सेकंड शेल को कहा जाता है एल शेल और फिर एम शेल और इसी तरह से फिर N shell and M N, फिर ओ पी क्यू, इस तरह से। अब हमारे पास के शेल जो होता है वो फर्स्ट शेल होता है और एल शेल जो होता है वो सेकंड शेल होता है। अगर आपने नंबर ऑफ ऑर्बिटल्स चेक करने हैं तो नंबर ऑफ ऑर्बिटल्स निकालने का फॉर्मूला होता है एन स्क्वायर। अगर एल शेल है तो एल शेल हमारा सेकंड शेल है, हमारे पास एन की वैल्यू हो जाएगी 2 और 2 का स्क्वायर हो जाएगा 4, यानी कि एल शेल में 4 ऑर्बिटल्स होंगे। अब ये 4 ऑर्बिटल्स कौन-कौन से हैं? तो पहला ऑर्बिटल है एस, फिर पी एक्स, फिर पी वाई और फिर पी जेड।
एमसीक्यू नंबर 18 पर आते हैं, which of the following atom will lose electron readily. इनमें से कौन सा एटम ऐसा है जो कि जल्दी से इलेक्ट्रॉन लॉस कर देगा? तो देखें इसमें सबसे जो इलेक्ट्रोपॉजिटिव एलिमेंट होगा और जिसका साइज बड़ा होगा वो जल्दी से इलेक्ट्रॉन को लॉस कर देगा, क्योंकि उसकी न्यूक्लियर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन सबसे कम होगी। अब बात करते हैं फ्लोरीन और क्लोरीन, ऑप्शन बी और ऑप्शन सी, ये दोनों इलेक्ट्रोपॉजिटिव नहीं हैं बल्कि ये दोनों इलेक्ट्रोनेगेटिव हैं, क्योंकि ये इलेक्ट्रॉन्स को अपनी तरफ अट्रैक्ट करते हैं ना कि रिपेल करते हैं। यहाँ पर फ्लोरीन और क्लोरीन तो वैसे ही गलत हो गए। अब बात करते हैं लिथियम की, तो लिथियम इलेक्ट्रोपॉजिटिव है लेकिन लिथियम का साइज छोटा है, इसीलिए इसके ऊपर न्यूक्लियर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बहुत ज़्यादा होगी, इसीलिए लिथियम हमारा सही आंसर नहीं होगा। अगर बात करते हैं पोटेशियम की, तो पोटेशियम इलेक्ट्रोपॉजिटिव भी है और पोटेशियम का साइज भी बड़ा है, इसीलिए पोटेशियम यहाँ पे हमारा सही आंसर है। एमसीक्यू नंबर 19 पर चलते हैं। एमसीक्यू नंबर 19 में कहा जा रहा है the quantum number which describes the shape of the orbital, वो क्वांटम नंबर जो कि ऑर्बिटल की शेप बताता है उस क्वांटम नंबर को क्या कहा जाता है। तो हम एक काम करते हैं, इन सब के बारे में समझ लेते हैं। प्रिंसिपल क्वांटम नंबर हमें नंबर ऑफ शेल बताता है, जबकि एजीमुथल क्वांटम नंबर हमें शेप बताता है, शेप ऑफ ऑर्बिटल बताता है। Magnetic quantum number magnet, magnetic field में उसकी ओरिएंटेशन बताता है, जबकि spin, spin quantum number, spin quantum number बताता है डायरेक्शन ऑफ इलेक्ट्रॉन। तो ये सारे क्वांटम नंबर्स डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें बताते हैं। यहाँ हमारा सही आंसर हो जाएगा option B azimuthal quantum number. 20 पर आते हैं, no two electrons in the atom can have all the same values of quantum numbers. कोई सी, कोई भी दो इलेक्ट्रॉन एक एटम में सारे क्वांटम नंबर सेम नहीं रख सकते। ये किसकी स्टेटमेंट है? तो ये स्टेटमेंट है पॉलीज एक्सक्लूजन प्रिंसिपल की। पॉलीज एक्सक्लूजन प्रिंसिपल को हम अपनी डेली लाइफ से ऐसे समझ सकते हैं कि किसी भी दो घर के एड्रेस एग्जैक्टली सेम नहीं हो सकते। जैसे कि अगर लेट से कोई गुलशन में रहता है और कोई जौहर में रहता है, बेशक उनके फ्लैट्स नंबर सेम हो और स्ट्रीट नंबर सेम हो, तो भी उनकी आखिरी लोकेशन यानी कि गुलशन और जौहर ये चेंज हो जाएंगे। या कोई पाकिस्तान में रहता है और कराची में रहता है, पाकिस्तान में रहता है और किसी और कंट्री में रहता है, तो लोकेशन चेंज हो जाएगी। एक ही शहर में रहते हो और एक ही मोहल्ले में रहते हो तो फ्लैट नंबर चेंज हो जाएंगे या हाउस नंबर चेंज हो जाएंगे। सिमिलरली अगर हम बात करें इलेक्ट्रॉन्स की, तो इलेक्ट्रॉन्स अगर फर्स्ट शेल में है तो शेल नंबर सेम रहेगा। अगर शेल नंबर सेम रहेगा तो प्रिंसिपल क्वांटम नंबर तो सेम रहेगा, लेकिन उनके ऑर्बिटल सेम हो सकते हैं, ऑर्बिटल्स चेंज भी हो सकते हैं। अगर उनके ऑर्बिटल्स चेंज हो जाएंगे तो हमारा एजीमुथल क्वांटम नंबर चेंज हो जाएगा। लेट्स से कि उनका एजीमुथल क्वांटम नंबर भी सेम है तो उनका मैग्नेटिक क्वांटम नंबर चेंज हो सकता है, यानी कि अगर एक पी एक्स में है तो दूसरा पी वाई में भी हो सकता है, और अगर एक पी वाई में तो दूसरा पी जेड में हो सकता है। और अगर इनका मैग्नेटिक क्वांटम नंबर भी सेम है, एजीमुथल क्वांटम नंबर और प्रिंसिपल क्वांटम नंबर भी सेम है, तो दोनों इलेक्ट्रॉन्स का स्पिन क्वांटम नंबर हमेशा चेंज होगा। यानी कि एक इलेक्ट्रॉन एंटी क्लॉकवाइज मूव करेगा तो दूसरा क्लॉकवाइज मूव करेगा, इसीलिए चारों क्वांटम नंबर्स एक साथ सेम नहीं हो सकते हैं। आगे बढ़ते हैं। ये पेश, ये, आ, ये जो लॉ था, ये स्टेटमेंट था, ये पेश किया था पॉलीस, पॉलीज ने। तो हम आगे बढ़ते हैं एमसीक्यू नंबर 21 पे। एमसीक्यू नंबर 21 पे कहा जा रहा है which rule is violated in the following electronic configuration of nitrogen, one S two, two S two, two P X two, two P Y one और टू पी जेड जीरो। यहाँ पर आप खुद सोचिए कि यहाँ पर कौन सा रूल वायलेट किया जा रहा है। यहाँ आंसर है हुंड्स रूल, क्योंकि हुंड्स रूल में साफ-साफ कहा गया है कि इलेक्ट्रॉन्स को अगर रहने के लिए डिफरेंट ऑर्बिटल्स सेम एनर्जी वाले अवेलेबल हैं तो वो अलग-अलग रहना पसंद करेंगे बजाय ये कि साथ रहें। इसको भी हम ऐसे समझ सकते हैं कि अगर हमारे घर में तीन कमरे हैं और तीन भाइयों ने रहना है तो वो तीनों अलग-अलग कमरों में रहना पसंद करेंगे बजाय ये कि साथ रहें। अगर पी ऑर्बिटल की बात करें, पी ऑर्बिट में तीन फर्दर ऑर्बिटल्स हैं, पी एक्स, पी वाई और पी जेड। अगर तीन इलेक्ट्रॉन्स हैं तो तीनों इलेक्ट्रॉन्स अलग-अलग रहना पसंद करेंगे बजाय ये कि तीनों इलेक्ट्रॉन्स या दो इलेक्ट्रॉन्स एक साथ रहें। तो यहाँ पर गलती क्या है कि two P X two, two P X two में दो इलेक्ट्रॉन्स एक साथ दे दिए हैं, हालांकि होना ये चाहिए था कि one S two, two S two, two P X one होता पहले, फिर टू पी वाई वन होता और फिर टू पी जेड वन होता। ये इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन ठीक होती हुंड्स रूल के हिसाब से। अब चलते हैं एमसीक्यू नंबर 22 पे। When an electron jumps from lower to higher orbit, जब एक इलेक्ट्रॉन लोअर से हायर ऑर्बिट पे जाता है तो एनर्जी रिलीज होती है या एब्जॉर्ब होती है, हमें बताना है। देखिए जब इलेक्ट्रॉन लोअर से हायर पर जाएगा तो वो एनर्जी को गेन करेगा, और अगर हायर से लोअर पे आएगा तो एनर्जी को रेडिएट करेगा यानी कि लॉस करेगा। तो फिलहाल हमारा आंसर है लोअर से हायर पे जाते हुए energy will be absorbed, option A. MCQ number 23 पे पूछा जा रहा है the, the subshell which can accommodate a maximum number of 14 electrons is called. वो सबशेल जिसमें मैक्सिमम 14 इलेक्ट्रॉन आ सकते हैं उस सबशेल का नाम क्या है? तो सबशेल को कहा जाता है एफ, क्योंकि डी में 10 आ सकते हैं, पी में 6 और एस में 2 इलेक्ट्रॉन आ सकते हैं, जबकि एफ में 14 आ सकते हैं। अब बात करते हैं 24 पे। An atom of potassium consist of 19 electrons, 19 protons and 20 neutrons. Mass number of this atom is, एक एटम पोटेशियम का उसमें 19 इलेक्ट्रॉन है, 19 प्रोटॉन है और 20 न्यूट्रॉन्स हैं, 20 न्यूट्रॉन्स हैं, तो उसका मास नंबर क्या होगा हमें बताना है। बहुत सिंपल है। मास नंबर मास नंबर सम होता है प्रोटॉन्स प्लस न्यूट्रॉन्स का। तो यहाँ पर देखें, यहाँ पर 19 प्रोटॉन्स और 20 न्यूट्रॉन्स हैं, इनको एडअप कर लिया जाए तो ये बन जाएगा 39। तो हमारा मास नंबर हो जाएगा यहाँ पर 39। 25 पर आते हैं। 25 में पूछा जा रहा है how many sub shells are present in M shell. M shell में कितने सब शेल होते हैं? तो आइए ज़रा देखते हैं। हमारे पास सब शेल्स होते हैं टोटल चार, एस, पी, डी और एफ। लेकिन अगर इसको शेल्स के अंदर डिवाइड किया जाए, शेल्स में सब शेल्स होते हैं, अगर शेल्स में डिवाइड किया जाए, लेट से के एक एलिमेंट है उसका न्यूक्लियस है एन, तो पहला शेल हो जाएगा के, फिर एल, फिर एम और फिर एन। फर्स्ट शेल में, फर्स्ट शेल में जो हमारे पास ऑर्बिटल्स होते हैं या जो हमारे पास सब शेल्स होते हैं वो होता है एस, सेकंड शेल में होता है एस और पी, थर्ड शेल में होता है एस पी, एस पी और डी, यानी कि एक एक बढ़ता जाता है एस पी और डी, और फिर एन में एस पी डी और एफ, फिर एस पी डी और एफ ये कंटिन्यू रहते हैं। यहाँ पर अगर बात करते हैं एम शेल की, तो एम शेल में हमारे पास तीन सब शेल्स हैं, एस पी और डी, तो इसका सही आंसर हो जाएगा थ्री। अब बात करते हैं एमसीक्यू नंबर ट्वेंटी, ट्वेंटी सिक्स की। ट्वेंटी सिक्स में कहा जा रहा है on the basis of Hund's rule the electronic configuration one S two, two S two, two P X one, two P Y one और टू पी जेड वन, ये रिप्रेजेंट कर रहा है किस चीज़ को। तो आइए इसके इलेक्ट्रॉन्स काउंट करते हैं। हमारे पास टोटल इलेक्ट्रॉन्स कितने हैं, वन एस टू में टू, फिर टू एस टू में टू, फिर पी एक्स में एक, पी वाई में एक, फिर पी जेड में एक। टोटल इलेक्ट्रॉन्स काउंट कर लेंगे तो ये हो जाएगा टू प्लस टू फोर, फिर फाइव, सिक्स और सेवन। सेवन इलेक्ट्रॉन्स। यहाँ पर हमें चेक करना पड़ेगा कि सेवन एटॉमिक नंबर किसका है। तो ब्रोमीन का एटॉमिक नंबर होता है थर्टी फाइव, फ्लोरीन का एटॉमिक नंबर होता है नाइनटीन, फ्लोरीन का एटॉमिक नंबर होता है सॉरी नाइन, नाइट्रोजन का एटॉमिक नंबर होता है सेवन और ऑक्सीजन का एटॉमिक नंबर होता है एट। तो हमारा सही आंसर हो जाएगा नाइट्रोजन, क्योंकि जितने इलेक्ट्रॉन्स हैं उतने ही प्रोटॉन्स हैं और जितने नंबर ऑफ प्रोटॉन्स होते हैं वही एटॉमिक नंबर को रिप्रेजेंट करते हैं। अब बात करते हैं ट्वेंटी सेवन पे। ट्वेंटी सेवन पे कहा जा रहा है an atom having electronic configuration two, eight और seven is most likely to show a valency of. एक एटम है जिसके पास इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है टू एट सेवन। टू एट सेवन का मतलब यह है कि फर्स्ट शेल में दो इलेक्ट्रॉन है और सेकंड शेल में आठ इलेक्ट्रॉन है और थर्ड शेल में उसके पास सात इलेक्ट्रॉन है। तो उसकी वैलेंसी क्या होगी? देखिए सात इलेक्ट्रॉन होने के बाद वो अपना ऑक्टेट कंप्लीट करने के लिए यानी लास्ट शेल में एक इलेक्ट्रॉन और ऐड करने के लिए लास्ट शेल में आठ इलेक्ट्रॉन्स कंप्लीट करने के लिए वो एक इलेक्ट्रॉन को गेन करने की कोशिश करेगा, यानी कि उसकी वैलेंसी हो जाएगी माइनस वन। जब इलेक्ट्रॉन गेन करते हैं तो माइनस का चार्ज आता है और जब इलेक्ट्रॉन लॉस करते हैं तो पॉजिटिव चार्ज आता है। यहाँ पर उसकी वैलेंसी हो जाएगी माइनस वन। अगर उसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होती है टू, एट और सिक्स, तो वो क्या करता है कि वो दो इलेक्ट्रॉन गेन करने की कोशिश करता, तो उसकी valency most likely to have minus two. और अगर उसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होती है टू, एट और वन, तो वो सात इलेक्ट्रॉन नहीं गेन कर सकता, तो वो क्या करता है एक इलेक्ट्रॉन भी लॉस कर देता, तो उसकी वैलेंसी हो जाती प्लस वन। अब बात करते हैं ट्वेंटी एट पे। ट्वेंटी एट पे कहा जा रहा है which of the following group of elements will form anion readily. इनमें कौन सा ग्रुप है एलिमेंट्स का जिसमें एनाइंस फौरन बन जाएंगे। जैसे कि अगर बात करते हैं हमारे पास ऑप्शंस हैं fluorine, chlorine, bromine, lithium, sodium, potassium, oxygen, sulphur और सेरिलियम, उसके बाद नाइट्रोजन, फास्फोरस और एस्टेटाइन। देखिए इसमें लिथियम, सोडियम और पोटेशियम ये सब इलेक्ट्रोपॉजिटिव हैं, यानी कि इलेक्ट्रॉन लॉस करते हैं, ये कैटाइन बनाते हैं, एनाइन नहीं बनाते, इसीलिए ये हमारा ऑप्शन गलत है। अगर बात करते हैं नाइट्रोजन की, तो नाइट्रोजन पे प्लस थ्री भी चार्ज आता है, यानी ये कैटाइंस भी बनाता है और एनाइंस भी बनाता है। सिमिलरली फास्फोरस और इसी तरह से एस्टेटाइन भी इलेक्ट्रॉन लॉस करता है। तो या, ये तीनों ऑप्शंस ये हमारे गलत हो गए। अब बात करते हैं फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन और ऑक्सीजन वाले ग्रुप की। देखिए फ्लोरीन बिलोंग करता है ग्रुप सेवन से, ग्रुप सेवन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा है और ऑक्सीजन बिलोंग करता है ग्रुप सिक्स से और ग्रुप सिक्स की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कम है। तो ग्रुप सिक्स वाले एलिमेंट्स देर से एनाइन बनाएंगे और ग्रुप सेवन वाले एलिमेंट्स जल्दी इलेक्ट्रो जल्दी आइंस बना लेंगे, जल्दी एनाइंस बना लेंगे, जल्दी से इलेक्ट्रॉन को गेन कर लेंगे। तो इसीलिए हमारा सही आंसर हो जाएगा फ्लोरीन, क्लोरीन और ब्रोमीन। आगे बढ़ते हैं, what is the true order of electronegativity. इसमें सही ऑर्डर क्या है इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का? देखिए फ्लोरीन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा होती है क्लोरीन से, क्योंकि फ्लोरीन का साइज छोटा होता है और न्यूक्लियर चार्ज बड़ा होता है। तो फ्लोरीन, फ्लोरीन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क्लोरीन से ज़्यादा है और क्लोरीन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ब्रोमीन से ज़्यादा है। सिमिलरली ब्रोमीन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी आयोडीन से ज़्यादा है। तो हमारा सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन ए। थर्टी पर चलते हैं। कंसिडर द न्यूक्लियर रिएक्शन। हमारे पास एक रिएक्शन गिवन है, थर्टीन एटॉमिक नंबर है एल्यूमिनियम का और साथ में ट्वेंटी सेवन और इसी तरह से आगे चल रहे हैं। हमें एक्स की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। तो देखें इसमें सिर्फ और सिर्फ मैथमेटिक्स लगानी है और कुछ भी नहीं करना। जैसे कि अगर आप देखेंगे हमारे पास एल्यूमिनियम है, उसका एटॉमिक मास है ट्वेंटी सेवन और इसका एटॉमिक नंबर है थर्टीन, प्लस हीलियम पे एटॉमिक मास है फोर और इसका एटॉमिक नंबर है टू। आगे जाके हमारे पास एक न्यूट्रॉन रिलीज हो रहा है, न्यूट्रॉन के ऊपर मास है वन और इसका चार्ज है ज़ीरो। हमें एक्स की वैल्यू निकालनी है, बहुत आसान है। कैसे करेंगे कि मैथमेटिक्स लगाएं यहाँ पर ट्वेंटी सेवन प्लस फोर टोटल मिला के हो जाएगा थर्टी वन, थर्टी वन थर्टी वन में से एक चला गया तो कितने बचे? थर्टी। आपने क्या करना है, ऑपोजिट साइड में चार्जेस को और मासेस को बैलेंस करना है। यानी कि यहाँ पर अगर मास नंबर टोटल मिला के थर्टी वन है तो ऑपोजिट साइड पे भी यानी प्रोडक्ट प्रोडक्ट्स वाली साइड पे भी मास नंबर सेम रहना चाहिए। जैसे यहाँ पर थर्टी वन है तो वहाँ पर वन के साथ में थर्टी आ जाएगा ताकि thirty plus one thirty one balance हो जाए। सिमिलरली यहाँ पे थर्टीन प्लस टू टोटल हो गया फिफ्टीन, वहाँ पर भी फिफ्टीन बैलेंस होना चाहिए। तो ज़ीरो में आपको फिफ्टीन ऐड करना है ताकि फिफ्टीन प्लस ज़ीरो फिफ्टीन हो जाए। तो हमारा सही आंसर हो जाएगा x की पावर थर्टी यानी x का एटॉमिक मास थर्टी और इसका एटॉमिक नंबर फिफ्टीन। और ये हमारे पास ऑप्शन सी में दिख रहा है कि p की पावर थर्टी और पी की p का जो एटॉमिक नंबर है वो फिफ्टीन गिवन है। ये हमारा ऑप्शन सी यहाँ पर सही आंसर है। आगे बढ़ते हैं, थर्टी वन पे आते हैं। थर्टी वन में कहा जा रहा है the atomic mass of an element is 59 and atomic number is 27. Number of neutrons contained in the nucleus will be. Neutrons आपको मालूम करने हैं, बहुत आसान है, मास नंबर में से एटॉमिक नंबर को माइनस कर दीजिए। तो हम क्या करेंगे, न्यूट्रॉन्स निकालने के लिए मास नंबर को ए से शो करते हैं और एटॉमिक नंबर को जेड से। ए में से जेड को माइनस कर देंगे। मास नंबर है हमारे पास 59 माइनस एटॉमिक नंबर है 27, 59 माइनस 27, 9 में से 7 जाएगा तो 2 बचेगा और 5 में से 2 जाएगा तो 3 बचेगा। तो न्यूट्रॉन्स आ जाएंगे आपके पास 32। तो हमारा सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन बी। 32 पर आते हैं। The particle whose mass is is equals to that of the electron but bears a unit positive charge. वो पार्टिकल जिसका मास इलेक्ट्रॉन के बराबर होता है, चार्ज नहीं कह रहे, मास कह रहे हैं। एक इलेक्ट्रॉन जिसका मास, एक पार्टिकल जिसका मास इलेक्ट्रॉन के बराबर है और उस पर पॉजिटिव चार्ज है, तो ऐसे पार्टिकल को कहा जाता है पॉजिट्रॉन। अब पॉजिट्रॉन में और प्रोटॉन में क्या फ़र्क है? देखें, इलेक्ट्रॉन का और पॉजिट्रॉन का मास सेम होता है, इलेक्ट्रॉन का और प्रोटॉन का चार्ज सेम होता है, यानी कि इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन का मास सेम नहीं होता। प्रोटॉन 1836 टाइम्स हैवियर होता है इलेक्ट्रॉन से। आई होप कि ये वाली बात आपको समझ आ गई होगी। एमसीक्यू नंबर 33 पर चलते हैं। The rays which can be used as projectiles for ionizing gaseous molecules are called. वो रेज जो कि हम लोग प्रोजेक्टाइल्स के तौर पे यूज़ करते हैं, यानी कि इनको थ्रो करते हैं ionizing for ionizing gaseous molecules, gaseous molecules को आयोनाइज करने के लिए। अगर हमने अल्फा हमने एक अल्फा रे को थ्रो किया किसी गैसियस पार्टिकल के ऊपर या किसी गैस के ऊपर, तो वो अल्फा पार्टिकल जल्दी से उसको आयोनाइज कर देगा, क्योंकि अल्फा पे डबल पॉजिटिव चार्ज है, इसीलिए उनकी आयोनाइजेशन पावर सबसे ज़्यादा है। इसीलिए हम कह सकते हैं कि वो रेस जो कि सबसे ज़्यादा आयोनाइजेशन पावर रखती हैं या जिनकी इंटेंस आयोनाइजेशन है, वो है अल्फा रेस।
34 में पूछ रहे हैं the energy of atomic orbital in a given shell increases in the order of, कि एटॉमिक ऑर्बिटल की जो एनर्जी है किसी भी शेल में किस ऑर्डर में इंक्रीज करती है। तो एस ऑर्बिटल की एनर्जी सबसे कम होती है और उसके बाद पी की ज़्यादा हो जाती है, डी की उससे ज़्यादा और एफ की सबसे ज़्यादा। तो यहाँ पर सही हो जाएगा option, option C, S, P, D और एफ। यहाँ पर चैप्टर 3 के MCQs तमाम होते हैं, लेकिन इतने MCQs कर लेना ECAT MDCAT के लिए काफ़ी नहीं है। इसीलिए maqsad ऐप ने आपके लिए डिज़ाइन किए हैं ECAT MDCAT के क्रैश कोर्सेज। उसमें आपको मिलेंगे 8000 MCQs, subject wise 2000 MCQs और वो भी सोल्यूशन वीडियोस के साथ। अगर आपको अपनी तैयारी ECAT और MDCAT के लिए पक्की करनी है तो आप डिस्क्रिप्शन में जाकर लिंक को क्लिक करें और अपना कोर्स परचेज करें, अपनी तैयारी मुकम्मल करें।